नमस्कार दोस्तों, भाइयों, बहनों एवं प्रिय सभी लोगों का स्वागत करता हूं इस वीडियो में। दुनिया भर में, पूरे ब्रह्मांड में, पूरे यूनिवर्स में, पूरे ही पूरी दुनिया में किसी भी जगह से आप लोग मुझे अगर देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो, तो आप सभी लोगों का सबसे पहले इस वीडियो में आने के लिए स्वागत है। दोस्तों 2024 2024 के अंदर जो india देश के यूपी स्टेट में UPUMS यानी Uttar Pradesh की जो medical साइंसेज़ की यूनिवर्सिटी है, जो कि आपके यूपी स्टेट के इटावा जगह की सैफई विलेज के पास है, तो इसके अंदर जो recruitment होना है आप लोगों का Nursing ऑफिसर का, जो कि आना था वो आ चुका है। आपको बता दूं Nursing ऑफिसर recruitment होगा इस यूनिवर्सिटी में। ये medical साइंस से जुड़ी हुई यूनिवर्सिटी है india देश के यूपी स्टेट में। तो जितने भी लोग india देश से मुझे सुन रहे हैं, चाहे आप हरियाणा से सुन पा रहे हो, कर्नाटका, केरला, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना, या फिर आप लोग किसी भी जगह से पूरे india में असम से सुन रहे हो, वेस्ट बंगाल से सुन रहे हो, दिल्ली से सुन रहे हो, पंजाब से सुन रहे हो, या फिर पूरे india देश में किसी भी जगह से सुन पा रहे हो, इस वीडियो में आए सभी लोगों का सबसे पहले स्वागत है। और आपको बता दूं दोस्तों, india से, india के जितने भी लोग इस वीडियो में सुन रहे हैं, आप सभी लोगों का सबसे पहले स्वागत है इस वीडियो में। आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए जो Nursing ऑफिसर recruitment होगा UPUMS यानी Uttar Pradesh के यूनिवर्सिटी ऑफ medical साइंसेज, तो उनके लिए notification आउट हो चुका है, आप देख सकते हो। सबसे पहले इस website पर Nursing ऑफिसर recruitment चल रहा है, CBT 2024 इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस 9 मार्च को होगी। ये किसी और चीज़ का है, एंटरप्रेन्योरशिप होगी इसी ही इसी यूपी स्टेट के you, university of medical science से जुड़ी हुई है जो यूनिवर्सिटी है यूपी स्टेट में, इसमें यहाँ पर एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़ी हुई एक काउंसिल होनी है 9 मार्च को। ये अलग चीज़ है, हमारे काम का इस वीडियो में इतना ही है कि आप लोगों के लिए यूपी स्टेट में Nursing ऑफिसर का recruitment, जिसकी वैकेंसियों की संख्या है 535, 535 लोगों को जॉब मिलेगी, गवर्नमेंट जॉब होगी, स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी है, medical साइंस से जुड़ी हुई, यानी यूपी स्टेट के गवर्नमेंट में आती है यूनिवर्सिटी, और ये रिक्रूट करेगी आप लोगों को 535 लोगों को। तो जितने भी लोग india देश से मुझे सुन पा रहे हैं, पूरे world पूरे world में कहीं से भी, और खासकर अगर वो लोग india देश की सिटीजनशिप रख रहे हैं, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास रहेगा, क्योंकि इस recruitment में आप लोग एलिजिबल हो। अभी देखिए यूपी स्टेट की गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी है, तो कहीं ना कहीं आपका ये डाउट रहेगा कि भाई यूपी के बाहर वाले इस Vacancy को ले सकते हैं नहीं, तो वो भी मैं आपके साथ notification डिस्कस करके पूरा क्लियर करूंगा। तो इस वीडियो में आपका notification इस Vacancy से जुड़ा हुआ क्लियर होगा, जिसमें eligibility, qualification, age limit, form की डेट्स, फॉर्म की Fees, Salary कितना मिलेगा, पोस्ट पर काम क्या होगा और क्या Qualification ली जा रही है, सिलेक्शन कैसे होगा, क्या कोई एग्जाम होगा, जैसे recruitment में लिखा है सीबीटी होता है, इसमें एक कंप्यूटर एग्जाम होता है, तो वो सब जो होगा वो मैं आपको सारा कुछ इस वीडियो में दे रहा हूँ। तो सभी लोग ध्यान से सुन ले, जो भी लोग nursing फील्ड से आ रहे हैं Nursing ऑफिसर का पोस्ट लेने।
ठीक है, तो allindia आप लोग ध्यान से सुनेंगे इस जानकारी को, आपको समझ आ जाए। notification recruitment आ चुका है जिसको लेकर मैं इस वीडियो को पूरा कर रहा हूँ आपके साथ, ध्यान से सुन लें। मैंने वीडियो के नीचे सही आप लोगों को website link, apply link, notification link और ये सारी चीज़ें वीडियो के सही नीचे दी हैं, तो आप वहाँ से चेक, चेक कर सकते हो। अभी अगर किसी लोगों को, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनको खुद चेक करना होगा इस recruitment को, तो UPUMS की website पर आओगे, nursing ऑफिसर recruitment पर क्लिक करोगे, ये कहेंगे हम आपको दूसरे website पे भेज देंगे। ठीक है, आप देखोगे तो यहाँ पर आप लोग आ जाओगे, तो ये लिखा आ गया कि Apply कर सकते हो तेईस फरवरी से चौदह मार्च। ठीक है, यहाँ पर अगर आप नए हो, पहली बार इस यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो एक न्यू कैंडिडेट के तौर पर, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे, नहीं तो आप यहाँ से क्लिक करके लॉगिन करोगे, उसके बाद अपना फॉर्म भर सकते हो। ठीक है, इस तरीके से होगा पूरा फॉर्म भरने का प्रोसेस। तो यही मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप लोग Apply कर सकते हो इस recruitment पे, पूरा प्रोसेस डिस्कस, डिस्कस होगा इस वीडियो में, तो आप लोग ध्यान से देखिए। व्हाट्स न्यू के सेक्शन में आपको notification दिख जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा है नोटिस बोर्ड और लिखा है nursing ऑफिसर recruitment. मैं इसको भी जब क्लिक करता हूँ तो मेरे को वही Apply करने का लिंक दोबारा से मिल जाता है। तो आप समझ पा रहे हो कि इसका लिंक ओपन हो गया है और यहीं पर आपको notification देखने को मिल जाएगा। तो जिन भी लोगों को nursing ऑफिसर का recruitment लेना हो, स्टेट गवर्नमेंट जॉब होगी यूपी स्टेट में, तो आप लोग इसकी तरफ जा सकते हो। पूरे india में कहीं से जाओगे या नहीं, वो चीज़ मैं आपको जल्द ही वीडियो में इसी में क्लियर करूँगा आपको नोटिस डिस्कस करके। ठीक है, ये recruitment सेक्शन में आप लोग notification ढूंढ सकते हो। जैसे आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पर इनका जो notification है अभी तक इन्होंने update नहीं किया है website पर। हालांकि आप देखोगे लास्ट डेट में यहाँ पे चौदह फरवरी वाला चल रहा है, चौदह मार्च वाला यहाँ पर update नहीं हुआ है। इसका मतलब यह है कि एक दो दिन में यहाँ पर notification आ जाएगा। लेकिन हमें आर्टिकल से और सोर्सेज से, यानी कि जो आपके Online website पर सर्चिंग में आप लोगों को आर्टिकल्स मिलते हैं, वहाँ से हमें update मिल चुका है, तो वहाँ से हमने उठाया है इस नोटिस को और उसके दौरान ही आप लोगों के साथ जल्दी क्लियर हो रहा है। देखिए आर्टिकल्स में पहले आ जाता है, आपको भी पता है कि अखबारों में और ये सब जगहों पर पहले चीज़ें आती हैं, उसके बाद ही वो ऑफिशियल जगहों पर जाती हैं। और दूसरा क्या है कि कोई recruitment बॉडी होती है तो पहले अपने पास जगह पर नोटिस पहले देती है, और या तो न्यूज़ वालों के पास किसी भी update के बारे में, या तो मीडिया न्यूज़ और इसके अलावा आप लोगों का जो भी recruitment बॉडी हो या जो भी जो भी अथॉरिटी या ऑर्गेनाइजेशन है जो कि एडमिशन करा रही है, recruitment करा रही है, तो वो अपने website पर देगी या फिर वो मीडिया के अंदर सबसे पहले आएगा। इसके अलावा कहीं देखने को मिलेगा नहीं। हो सकता है कुछ आर्टिकल्स में आ जाए, उसके अलावा कहीं देखने को मिलता नहीं है। तो वही चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्या इसमें Online फॉर्म जमा होगा, कैसे जमा होगा, सारी चीज़ें क्लियर होंगी इसी वीडियो में आपको बताया जाएगा सारा कुछ। तो ध्यान से आप लोग समझ लें कि इस recruitment को अगर आपको लेना हो, ठीक है। चलिए, हमें यहाँ पर notification नहीं मिला, इस वजह से हमने जो है आर्टिकल से उठाया, लेकिन notification बिल्कुल सही है, आपका आ चुका है इस recruitment में। देखो ये recruitment का notification है, अब ये कब दिया गया ये भी इसमें डेट इसमें दी होगी। ये आपका notification आया है परसों, क्योंकि तेईस तारीख से फॉर्म चालू हो गए ना, तो इसका मतलब क्या हो गया कि परसों इन्होंने notification दे दिया है। यूपी uttarpradesh की यूनिवर्सिटी है medical साइंसेज में, ये india देश के यूपी स्टेट के इटावा डिस्ट्रिक्ट के सैफई एरिया के आसपास ये यूनिवर्सिटी है और वहाँ पर कह रहे हैं सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट करा लेंगे recruitment करने के लिए Nursing ऑफिसर की। इनको एग्जाम कराना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि वैकेंसियों की संख्या ज़्यादा है, तो ये लोग डायरेक्ट ऐसे ही Qualification पे Vacancy नहीं दे सकते, इनको एग्जाम कराना है उसके बाद ही लोगों को वैकेंसियाँ देंगे। आपको बता दूं दोस्तों, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, मतलब एक एग्जाम होगा आपका कंप्यूटर पर, उसको पास करने के बाद ही लोगों को ये recruitment मिलेगी। Online एप्लीकेशन इन्वाइट कर रहे हैं लोग, कह रहे हैं कि इस पोस्ट के लिए लेवल सेवन का जो है Salary होगा, यानी फोर्टी फाइव थाउजेंड से लेके one lakh forty two thousand तक का Salary है, यानी कहीं ना कहीं आप लोगों को fifty thousand per month, fifty thousand rupees per month plus इसमें मिलने ही वाले हैं, यानी पचास हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिल जाएंगे इस Vacancy पर। पोस्ट का नाम है nursing officer, candidate BSc qualified होना चाहिए। तो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में क्लियर होंगी, तो ध्यान से सुन लें। एसेंशियल Qualification है bsc ऑनर्स, मतलब कि अगर किसी ने bsc, एक तो दो तरह से होते हैं, एक तो bsc होता है, एक नॉर्मल तरीके का होता है bsc और एक होता है ऑनर्स, ठीक है। दो तरीके से होती है डिग्रियों में भी, जैसे आपको पता है diploma भी अलग अलग तरीके के होते हैं, उसी तरीके से bsc ऑनर्स है, इसमें bsc ऑनर्स nursing या फिर bsc nursing ऑनर्स वाला नहीं भी है और nursing है, अगर bsc में bsc nursing है और किसी भी इंस्टीट्यूट से, यूनिवर्सिटी से, जिसको भी इंडियन Nursing काउंसिल ने कह दिया है कि आप अपने यूनिवर्सिटी को चलाओ इस कोर्स के लिए, तो वो, वो लोग मतलब बेसिकली वो यूनिवर्सिटी जो इन कोर्स को कराने के लिए एक रिकॉग्नाइज्ड मतलब कि गवर्नमेंट द्वारा वो अप्रूवल लेकर चला रहे हैं, चाहे वो स्टेट की हो, स्टेट Nursing काउंसिल द्वारा या फिर इंडियन Nursing काउंसिल द्वारा, अगर वो रिकॉग्नाइज्ड है और उस इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से कैंडिडेट bsc ऑनर्स nursing या फिर bsc nursing पास आउट होगा, फॉर्म भर देगा। bsc पोस्ट सर्टिफिकेट है या फिर पोस्ट बेसिक bsc nursing है किसी भी इंस्टीट्यूट से, तो भी वो फॉर्म भर सकता है। उसको इतना याद रखना है कि उसका जो है रजिस्टर्ड एज nurse, मतलब उस कैंडिडेट का nurse और मिडवाइफ के अंदर स्टेट या फिर इंडियन Nursing काउंसिल के अंदर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और उसका bsc, मतलब कुल मिला के कहना यही है कि आप लोगों का bachelor in science with nursing आपका पास आउट होना चाहिए। पोस्ट सर्टिफिकेट भी ले लिया जाएगा, लेकिन आप लोगों का nurse एंड मिडवाइफ के अंदर रजिस्ट्रेशन होना ही चाहिए। अगर नहीं है तो पहले आप उसको करा लेना, क्योंकि ये चीज़ें आपसे मांगी ही जाती हैं, ठीक है। सेकेंड इसमें कह रहे हैं diploma होना चाहिए जनरल nursing midwifery, ये दूसरी Qualification है। अगर किसी के पास degree नहीं है और अगर उसके पास diploma है जनरल nursing midwifery में किसी भी इंडियन Nursing काउंसिल द्वारा, तो भी वो एक्सेप्ट हो जाएगी। उसको रजिस्टर्ड भी होना चाहिए इसके अलावा, और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। बेसिकली ये जो दो साल का एक्सपीरियंस वाली बात है, ये एक्सपीरियंस होना चाहिए एक पचास बेड, मतलब ऐसा हॉस्पिटल जिसके अंदर कम से कम फिफ्टी बेड थे और उसमें अगर आप लोगों ने इस पोस्ट पर काम किया है, दो साल एक्सपीरियंस लिया है, तो आप फॉर्म डाल सकते हो। आपकी Qualification के बाद होना चाहिए एक्सपीरियंस। ऐसा नहीं है कि आप अपनी Qualification कर रहे थे, आप अपना diploma कर रहे थे और साथ में आप एक्सपीरियंस कर रहे थे, तो वो एक्सेप्ट नहीं होता है। एक्सपीरियंस वही लिया जाता है जो Qualification के बाद का होता है, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है।
यही चीज़ें ली जाती हैं एक्सपीरियंस के तरीके से, क्योंकि एक्सपीरियंस कैंडिडेट तभी करेगा ना भाई, पहले आप उस चीज़ को सीखोगे उसके बाद ही उस चीज़ का एक्सपीरियंस कर पाओगे ना। तो वही चीज़ें क्या ही कही जा रही हैं कि आपने bsc nursing पास आउट किया हो या फिर आप लोगों ने diploma nursing में कर रखा हो, उसके बाद आपने दो साल का एक्सपीरियंस लिया हो। अब आप लोग मेरे से ये कहोगे कि भाई आप इतना बताओ कि यहाँ पर ये जो इन्होंने और और करके ऑप्शन लिखे हैं, इसमें आप लोगों को ये बताना है कि इनमें से कौन सा एप्लीकेबल हो रहा है। तो आप एक ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर लिखा है कि जो दो साल का एक्सपीरियंस है ना, वो diploma वालों से मांग रहे हैं, bsc वालों से नहीं मांग रहे। क्यों? आप देख सकते हो यहाँ पे रिक्वायर्ड टू ईयर एक्सपीरियंस जो मांगा जा रहा है वो आप लोगों के पास होना ही चाहिए। और आफ्टर कंप्लीटिंग इंटर्नशिप और डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट और रजिस्ट्रेशन विद, ठीक है, देखिए सिंपल सी बात कह रहे हैं, दो साल का एक्सपीरियंस आपके साथ आपका चाहिए ही चाहिए हमें इस recruitment के लिए। और कह रहे हैं आफ्टर कंप्लीटिंग इंटर्नशिप, आपने इंटर्नशिप भी कर रखी है मान के चलो, तो भी आप लोग इसके अंदर डाल सकते हो फॉर्म। बेसिकली कहना इनका यही है कि आपने या तो degree करा हो या diploma किया हो। अगर आपने diploma किया है तो दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, और अगर degree करी है तो एक्सपीरियंस नहीं मांग रहे हैं, क्योंकि degree वालों के लिए जो होता है तीन या चार साल लग जाती है उस कोर्स के अंदर। वहीं अगर diploma वाले को देखें तो वो दो साल में हो जाता है उसका, तो दो साल। और diploma वाला क्या है, डायरेक्ट टेंथ के बाद भी उस साइड में जा सकता है, टेंथ इलेवंथ के करीब ही वो कैंडिडेट वहाँ चला जाता है, बजाय इसके कि वो ट्वेल्थ करके जा रहा है। ट्वेल्थ करके भी जा सकता है, लेकिन most of the candidate twelfth diploma की तरफ अगर जाते हैं अपने ईयर्स को बचाने के लिए तो वो डायरेक्ट टेंथ के बाद चले जाते हैं। तो ये आपको भी पता है। तो उसी के हिसाब से इन्होंने साफ-साफ कहा है diploma वाले दो साल एक्सपीरियंस, bsc वाले सिर्फ अपनी Qualification से ले सकते हैं, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। एज 18 से 40 के बीच रखी है। फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 में जो लोग 18 प्लस थे, 40 से कम थे, फॉर्म भरेंगे। जो लोग एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं और बाकी Relaxation जो मिलेंगे of candidates in UP, upper age limit will be high as specified by the UP government. Simple सी बात है, यूपी स्टेट में अभी ये चल रहा है कि एस सी एस टी के अपर एज में पाँच साल है, ओबीसी में तीन साल डाले गए हैं हाई एज में। मतलब अगर आपकी एज चालीस हो गई है और अगर आप एस सी एस टी से हो तो आपकी एज में पाँच साल जोड़े जा रहे हैं, ओबीसी में तीन साल जोड़े जा रहे हैं। और अगर आप यूपी स्टेट के हो तभी, यूपी के बाहर वाले इस Vacancy में अगर जाएंगे तो उनको Relaxation नहीं होगा एज वाइज, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप लोग गवर्नमेंट के एक परमानेंट एम्प्लॉय हो, ठीक है, तो और who has rendered not than three year, not less than three year regular and continuous service in the relevant field, age is relaxable up to maximum five year. ठीक है, अगर आपने कम से कम तीन साल भी काम किया है गवर्नमेंट के एम्प्लॉय के तौर पर, एक परमानेंट एम्प्लॉय हो आप लोग किसी भी ऑफिस में, गवर्नमेंट के अंदर किसी भी विभाग में, तो आप लोगों को इन्होंने साफ-साफ यही कहा है कि आपको पाँच साल Relaxation मिलेगा। मतलब अगर आप यूपी स्टेट के किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस में काम कर रहे हो अभी के समय, पूरे यूपी स्टेट में अगर आप गवर्नमेंट ऑफिस में काम कर रहे हो और आप एक परमानेंट एम्प्लॉय हो, तो आपको पाँच साल का अपर एज में Relaxation देंगे, लेकिन आपका सर्विस, आपका जो काम का सर्विस होगा वो तीन साल का कम से कम होना ही चाहिए। एस सी एस टी अपने अपर एज में पाँच साल जोड़ेंगे, ओबीसी तीन साल जोड़ेंगे अगर वो यूपी स्टेट के S C S T OBC हैं तो, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें आप लोग रीड कर सकते हो। नंबर ऑफ Vacancy आपको बता दूं 535 Vacancy है, जिसमें से जनरल को 200 मिलेंगी, ई डब्ल्यू एस 50 है और ओ बी सी वाले 165 हैं, जिसमें से 135 प्लस 30 हैं। दो तरीके से ओ बी सी की Vacancy, इसमें 30 हो सकता है कि बैकलॉग की हूँ, पिछले बार की हूँ। और एस सी वालों में भी आप लोग वैकेंसियाँ देख सकते हो। अनुसूचित जनजाति जाति भी अपनी वैकेंसियाँ देख सकते हैं। मैं आपको बता दूं दिव्यांग लोगों के लिए 4% रिजर्वेशन रखा है टोटल वैकेंसियों में थे वैकेंसियों में से। और एक्स सर्विसमैन, वो लोग जो नेवी आर्मी एयरफोर्स में जाकर काम करके आए हैं, उनको टोटल वैकेंसियों की 5% Vacancy उनके लिए दी गई है। यानी कहीं ना कहीं अगर 500 Vacancy भी इसमें आती तो 5 Vacancy उसका 1% हो जाता। तो कहीं ना कहीं पच्चीस, पच्चीस से पच्चीस सत्ताईस, twenty five to twenty eight के Vacancy लगभग एक्स सर्विसमैन को जाएंगी। डिपेंडेंट जो फ्रीडम फाइटर्स के हैं उनकी दो Vacancy, दो परसेंट ऑफ Vacancy है टोटल में से, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को देख लेना है। आगे थोड़ा चलूंगा, मैं आपको बता दूं जनरल वाले अगर फॉर्म डालेंगे इस Vacancy पर तो उनसे दो हज़ार रुपये चार्ज होंगे, जीएसटी के थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ जो कि एटीन परसेंट होगा टू थाउजेंड का, उस हिसाब से two two thousand three hundred sixty rupees general को, ओबीसी को टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड सिक्सटी, और अगर एस सी एस टी है तो वन थाउजेंड फोर हंड्रेड सिक्सटीन रुपये उसको जो है फॉर्म के इधर डालने होंगे ऑनलाइन। इन्होंने बोला है ये सब कैसे होगा, ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे इसके अंदर, ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा इसमें। और ये कब होगा ये आपको जल्द ही UPUMS बता देगा, यानी यू, यू, यानी UPUMS मतलब कि, अ, Uttar Pradesh university of medical science, ठीक है, जो इटावा में है, स्टेट के इटावा जगह पे है। तो वो लोग कह रहे हैं UPUMS आपको जल्द ही बताएगा कि ये कंप्यूटर एग्जाम कब करा लिया जाएगा, ये आपको जल्द ही पता लग जाएगा। जैसा आप लोग जान रहे हो कि 14 मार्च तक फॉर्म जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये एग्जाम आपका अप्रैल मंथ में ही होगा, अप्रैल में ही होगा, मार्च में नहीं होगा। इतना आप लोग रिलैक्स हो सकते हो। दूसरा आपको बता दूं, प्रोसेस फॉर्म भरने का सिंपल है। कैंडिडेट अपना रजिस्ट्रेशन करेगा, सारी रिक्वायर्ड डिटेल्स डालेगा, जैसे अपना नाम, फादर नेम, मदर नेम, अपने डिटेल्स, एड्रेस सब डाल देगा। उसके बाद वो जो है अपलोड करेगा अपने फ़ोटो को, सिग्नेचर को, इसके अलावा फ़ोटो, सिग्नेचर और जो भी डॉक्यूमेंट उससे लिए जा रहे हैं उसको अपलोड करेगा, फ़ी जमा करेगा और उसके बाद फॉर्म जमा करके फॉर्म का प्रिंट निकाल लेगा। तो ये चार प्रोसेस होते हैं बेसिकली। देखिए, एक रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है, एक डिटेल्स डालने का प्रोसेस होता है, एक डॉक्यूमेंट अपलोड और उसके बाद Fees जमा और उसके बाद फॉर्म का डाउनलोड कर लिया, यानी प्रिंट आउट निकाल लिया। बस इतना सा प्रोसेस होता है। जनरल कंडीशंस यहाँ पर लिखी हुई हैं। आप लोगों को बता दूं, जो लोग भी एलिजिबल हैं इसके लिए अपना फॉर्म जमा करेंगे सिर्फ ऑनलाइन में, ऑनलाइन में फॉर्म डाला जाएगा आपके द्वारा। और ये आप लोग 23 फरवरी से लेकर 14 मार्च के रात तक आप लोग फॉर्म डाल सकते हो। तो कहीं ना कहीं आप लोगों को 14 मार्च में ही तक फॉर्म डालने का जो है एक चांस दिया गया है इस Vacancy पे, ठीक है। तो जो लोग एलिजिबल हैं वही लोग फॉर्म डाल दें। 14 मार्च 2024 तक ऑनलाइन में सभी लोग फॉर्म डाल सकते हैं। Qualification यही है कि स्कूल पास आउट हो, प्लस वो बैचलर पास आउट हो bsc में, वो भी nursing में, और अगर वो degree की Qualification नहीं रखता तो diploma भी अगर उसने कराया तो वो भी nursing साइड का होगा, nursing और मिडवाइफ में, तो भी वो फॉर्म डाल सकता है इस Vacancy पर, ठीक है। टोटल वैकेंसियाँ 535 आई हैं। तो ये आप सारी चीज़ें यहाँ जनरल कंडीशंस में एक बार देख सकते हो, ये सारी आपके लिए लिखी हुई है, इसको एक बार रीड कर लेना, ठीक है।
एज Relaxation देखिए इन्होंने साफ बोला है age opt to apply for, ठीक है, जो लोग S C, S T, O B C और डिसेबिलिटी कैंडिडेट है और हु ऑप्ट और वो Apply कर रहे हैं फॉर अनरिजर्व Vacancy's पे will not be eligible. Simple सी बात है भाई, जब आप लोगों के लिए notification में कहा है कि आपकी एस सी की Vacancy इतनी है, एस टी की इतनी है, ओ बी सी की इतनी है, और आप लोग उस Vacancy की जगह, जगह, बजाय उस Vacancy पे फॉर्म ना डालकर आप लोग अपनी कैटेगरी को जानते हुए भी आप एक जनरल से फॉर्म डाल रहे हो जनरल के तौर पर, तो आप लोग बाद में कास्ट सर्टिफिकेट दिखाओगे तो वो माना नहीं जाएगा, क्योंकि आप फॉर्म में ही जब जनरल डालोगे तो वो कैसे मान लेंगे कि आप लोग जनरल में नहीं हो, एस सी, एस टी और बाकी वर्ग में आ रहे हो। तो कहना यही है कि आप लोगों को अपने रिजर्व कैटेगरी वाले कॉलम को ही सिलेक्ट करना है फॉर्म भरते समय। मतलब कहना यही है कि आप लोगों को एस सी, एस टी या जिसमें भी आप लोग आते हो वही चीज़ें डालनी है फॉर्म भरते समय जिसमें आप लोग हो, जिसके सर्टिफिकेट्स के प्रूफ आप लोगों के पास है। मतलब आप लोग वहाँ पर जनरल नहीं डालोगे, क्योंकि जनरल उन्हीं को डालना है जो सही में जनरल में आ रहे हैं, ठीक है। हाँ, मतलब जैसी, जैसे, जैसे जैसे रिजर्वेशन आपके पास हैं वैसे वैसे ही आप लोगों को फॉर्म डालने हैं। ऐसा नहीं करना कि एससी हो और एसटी से फॉर्म डाल दिया, एसटी हो और डिसेबिलिटी से फॉर्म डाल दिया, इस चीज़ को ना करें। कास्ट, कास्ट और कैटेगरी सर्टिफिकेट्स आप लोगों को दिखाने पड़ेंगे। याद रखें दोस्तों, मस्ट बी इशूड आफ्टर आप लोगों के फर्स्ट ऑफ सितंबर 2023 दिन का या फिर उसके बाद का ही ये जो है कास्ट सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए। अगर इससे पहले का है तो वो एक्सेप्ट नहीं होगा। ये ओबीसी वालों के लिए कहा है, तो ये, ये सब चीज़ें आप लोग देख सकते हो, क्योंकि आप लोगों को पता है कास्ट सर्टिफिकेट महीने छः, ओ, छः महीने, महीने या फिर साल भर के ही वैलिडिटी रखते हैं। वो ऐसा नहीं होता कि कास्ट सर्टिफिकेट एक बार बनवा लिया तो उसके बाद वो उसी सर्टिफिकेट के बिहाफ पर, अ, कभी भी recruitment में लाइफ टाइम में लगा सकते हैं, तो ऐसा नहीं होता। आप लोगों का छः महीने और साल भर में दोबारा दोबारा उसको बनवाना पड़ता है, जो कि आप लोगों को पता ही है, ठीक है। मोस्ट ऑफ द जगह पे ये चीज़ें फ्री बनती हैं, आपको पता ही होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट फ्री बनवाए जाते हैं। अगर कोई चार्ज कर रहा है तो पहले इसके बारे, बारे में देखो इंटरनेट में, क्योंकि ये चीज़ ऑलमोस्ट फ्री ही होती है कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना। उनका कहना यही है कि छः महीने और साल भर में बार बार बनते रहते हैं कास्ट सर्टिफिकेट। जो भी बनाते हैं, जो भी इशू करते हैं, S D, S D M, D M और ये सब लोग जो भी, अ, सर्टिफिकेट बना रहे हैं वो लोग, ठीक है, वो लोग जो इस चीज़ को इशू करते हैं वो चीज़ें इतना जानते हैं कि भाई ये छः महीने साल भर का इशू होता है, आप लोग जितनी बार भी बनवा सकते हो इस चीज़ को, ये फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें चलता है, ठीक है। अगर कोई चार्ज हो रहा है तो उसके लिए आप पहले देखें क्या इसमें सही में चार्ज लगता है, तो उस तरीके से आपका रहेगा। तो इस तरीके से आपको देखना होगा। एज Relaxation मैंने बता दिया, सिर्फ यूपी स्टेट के रिजर्वेशंस को और डिसेबिलिटीज़ को ही मिलेंगे एज Relaxation में, ठीक है। चाहे वो Vacancy में आप कह लो या फिर आप लोग Apply करते समय फॉर्म की एज जो आपसे ली जा रही है Apply करते समय उसको आप मान लो, तो दोनों ही इस तरीके से होंगे, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट से जुड़े हुए थोड़े पॉइंट यहाँ पर आपके दिए हैं। डॉक्यूमेंट कौन-कौन से आप लोगों को जरूरी होंगे, आपको एक फोटोग्राफ चाहिए होगा, अपना फोटो, फोटोग्राफ मतलब कि फोटो पासपोर्ट साइज़ का एक फोटोग्राफ आपका होना ही चाहिए। इसके अलावा आप लोगों का signature, date of birth certificate, S C S T अगर आप किसी में आ रहे हो तो उसका सर्टिफिकेट, और अगर आप डिसेबिलिटी हो तो उसका सर्टिफिकेट, मार्कशीट आपकी Qualification की टेंथ ट्वेल्थ और graduation की, या फिर आप लोगों का diploma की सर्टिफिकेट चाहिए होंगे।
आप लोगों का रजिस्ट्रेशन है या नहीं nursing काउंसिल में, उसका रजिस्ट्रेशन होना, उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इफ़ एप्लीकेबल, मतलब diploma वालों को देना है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दो साल का कम से कम, और degree वालों को नहीं लगाना, उनके लिए एक्सपीरियंस नहीं लिया जाएगा इस, इस recruitment में। और एनओसी, अगर आप स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के या फिर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग से किसी भी ऑर्गेनाइजेशन कंपनी में काम कर रहे हो पूरे world, पूरे india देश में कहीं पर भी, तो आप लोगों को एक एनओसी लगाना पड़ेगा। जहाँ पर आप काम कर रहे हो उनके द्वारा वेरीफाई करवा के एक एनओसी देना होता है कि भाई आप जहाँ काम कर रहे हो उस कंपनी के जो मैनेजर हैं या बड़े ऑफिसर जो हैं उनको कोई उनको जो है कोई ऑब्जेक्शन नहीं है आप लोगों का इस recruitment में फॉर्म भरने से, और आप इस Vacancy को ले सकते हो। ठीक है, इस तरीके से आप अगर कहीं काम कर रहे हो तो एनओसी यहाँ पर आप लोगों को लगाना पड़ेगा। थोड़ा आगे बढ़ता हूँ, स्कीम ऑफ एग्जाम क्या रहेगा। ये एग्जाम कंप्यूटर पर होगा recruitment के लिए, तीन घंटे यानी कि 180 मिनट में एग्जाम हो जाएगा और 200 एमसीक्यू रहेंगे जो कि 600 मार्क्स के आएंगे, यानी कि हर आप देख लो हर एक क्वेश्चन जो होगा वो तीन तीन नंबर का होगा इस तरीके से, और चार ऑप्शंस मिलेंगे हर क्वेश्चन में फॉर ईच क्वेश्चन, और क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में ही मिलेगा। 170 क्वेश्चन आप लोगों के nursing सब्जेक्ट से जुड़े हुए होंगे और 30 क्वेश्चन जनरल इंग्लिश नॉलेज और करंट अफेयर्स के होंगे और रीजनिंग और मैथमेटिक्स के होंगे। यानी nursing सब्जेक्ट्स इस recruitment में इतना बड़ा जो है टेक पार्ट कर रहा है कि 170 क्वेश्चन उसी उसी के ले रहा है। There will be no negative marking, मतलब नेगेटिव मार्किंग नहीं है। किसी कैंडिडेट ने किसी क्वेश्चन का आंसर गलत कर दिया तो उसके मार्क्स नेगेटिव में नहीं जाएंगे। ये एग्जाम टोटली कंप्यूटर पर होगा। मिनिमम पास करने के लिए इस एग्जाम में जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी को 40% कम से कम लाने हैं। 40% मतलब हो जाता है 600 का, अगर आप 40% निकालोगे तो ये आ जाएगा आप लोगों का 240। 240 मार्क्स से ऊपर जो लोग लाएंगे वही लोग अपने आप को मान पाएंगे कि आप लोग इस recruitment के लिए पास कर गए हो, क्योंकि 60 तो उसका 10% हो जाएगा और 120 एंड 120 तो 240 आपका 40% हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं आप लोगों को लाने होंगे 240 प्लस और कहीं ना कहीं 210 या 215 से ज़्यादा मार्क्स एससी एसटी जो यूपी स्टेट के हैं उनको इस recruitment के एग्जाम में लाने होंगे, तभी वो पास कर पाएंगे। मान के चलते हैं इस recruitment में आप एग्जाम देने गए और आप में टाई हो गया, आप में और आपके साथ जो और लोग एग्जाम देने गए उनमें से आपके और उस, उस किसी कैंडिडेट के सेम मार्क्स आ गए, तो ऐसे में जिसकी एज फर्स्ट यहाँ पर देखा जाएगा डेट ऑफ बर्थ बाई जो एज में बड़ा होगा उसको हम लोग ऊपर कर देंगे मेरिट में। फिर भी अगर आप लोगों के जो है बराबर हो रही है एज भी, तो उसके बाद ये लोग करेंगे आप लोगों का ओवरऑल मार्क्स देखेंगे कि degree और diploma आपके देखेंगे कि आपके मार्क्स किसके दोनों कैंडिडेट्स में ज़्यादा हैं, तो उसको मेरिट में ऊपर करेंगे। तो ये आपके टाई केस सॉल्वर होते हैं, मतलब कि भाई आप और आपके साथ साथ और लोग recruitment एग्जाम देने गए और उस उस कैंडिडेट के मार्क्स और आपके मार्क्स सेम आ गए इस recruitment में, तो ऐसे में साफ साफ बात यही होती है कि ये टाई केस सॉल्व हो जाते हैं, जिससे कि किसी एक को प्रेफरेंस देकर सिलेक्ट कर लिया जाए। ठीक है, Syllabus मैं आपको बता दूं इस recruitment में यही रहेगा। जनरल इंग्लिश के 10 क्वेश्चन है, 30 नंबर का रहेगा वो। जनरल नॉलेज के और करंट अफेयर के 10 क्वेश्चन 30 नंबर का, रीजनिंग मैथमेटिक्स 10 क्वेश्चन, इसके अलावा एनाटॉमी और फिजियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री के पंद्रह क्वेश्चन है, साइकोलॉजी और सोशियोलॉजी के पंद्रह क्वेश्चन है, कम्युनिटी हेल्थ nursing के पंद्रह हैं, चाइल्ड चाइल्ड हेल्थ nursing के भी पंद्रह question, nutrition health education and communication skill के पंद्रह और medical सर्जिकल nursing के पंद्रह question, mental nurse health nursing के पंद्रह क्वेश्चन, midwifery के भी पंद्रह क्वेश्चन आपको मिलेंगे, गायनेकोलॉजिकल nursing के भी पंद्रह क्वेश्चन है, nursing एजुकेशन और रिसर्च स्टैटिस्टिक्स के भी पंद्रह क्वेश्चन है। सबसे ज़्यादा अगर आप मेरे से पूछो कि सबसे ज़्यादा वेटेज किस कि, किस चीज़ की है, तो nursing के अंदर जो फंडामेंटल्स होते हैं और फर्स्ट एड आपने सुना होगा, nursing एक जो आप लोग bsc कर रहे हैं तो वहाँ आपने इस चीज़ को पढ़ा होगा, तो इसके बीस क्वेश्चन आएंगे, कहीं ना कहीं साठ नंबर आपको यही दिखा देगा, यानी टेन परसेंट मार्क्स तो आपको इसी से आ जाएंगे। तो आप लोगों को मैं अगर बताऊँ तो आप लोग सबसे पहले इस वाले को प्रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि ये पोर्शन आपके लिए आसान होगा। इन तीनों को आप लोग एक तरीके से छोड़ भी सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये आप लोगों के फील्ड के थोड़ा बाहर का है, ठीक। करंट अफेयर में आप लोगों को नहीं पता करंट, क्योंकि देखिए भाई करंट अफेयर में क्या है ना, काफ़ी ज़्यादा Syllabus आप लोगों का आता है, काफ़ी करंट अफेयर मतलब अभी जो करंटली चल रहा है, तो ऐसे में आप लोगों के करंटली तो बहुत कुछ चल रहा होता है, अब उसमें से आपसे क्या पूछ ले आपको नहीं पता। जीके में भी बहुत चीज़ें आती है, क्या पूछ ले नहीं पता। जनरल इंग्लिश में बहुत कुछ आता है, नहीं पता कि क्या चीज़ें पूछ ली जाए। सेम रीजनिंग और मैथ्स में भी नहीं पता होता, तो ये चीज़ें छोड़ी जा सकती हैं। लेकिन फंडामेंटल nursing का और ये जो आपके यहाँ से यहाँ तक लिखे हैं जो कि न्यूट्रिशन और चाइल्ड हेल्थ nursing से जुड़े हुए और सर्जिकल nursing से जुड़ी हुई चीज़ों को पहले करा जा सकता है। तो मैं आपको कहूँगा कि सबसे पहले इस वाले पार्ट को देखें, बाकी इन तीनों को अगर आप देखेंगे तो आसानी से आपका ये एग्ज़ाम निकल जाएगा और ये recruitment में आपको मिल जाएगी। तो देखो भाई इसमें पूरा notification हमने डिस्कस कर लिया है इस वीडियो में, आप देख सकते हो। अब इसमें बात ये आती है कि क्या यूपी स्टेट का कैंडिडेट फॉर्म भर सकता है या allindia से फॉर्म भर सकते हैं इस recruitment में। तो सबसे पहले भाई बात यही है कि ज़रूरी नहीं है कि यूपी स्टेट का ही लोग फॉर्म भरेंगे इसमें, आप लोग allindia से फॉर्म इसमें डाल सकते हो। आप हरियाणा से हो, पंजाब से हो, कर्नाटका से हो, तमिलनाडु से हो, तेलंगाना से हो, या पूरे india देश में किसी भी जगह से हो, आप लोग इस recruitment पे फॉर्म जो है वो डाल सकते हो। इतना याद रखना है क्योंकि ये यूपी स्टेट गवर्नमेंट recruitment करेगा इसमें, तो इस वजह से आप लोगों को जनरल कैटेगरी का यहाँ पर लिया जाएगा। और जो लोग यूपी स्टेट के एससी एसटी ओबीसी में आ रहे हैं उनको रिजर्वेशन मिल जाएगा इस Vacancy में, क्योंकि यूपी स्टेट में ही recruitment हो रहा है और यूपी स्टेट के लेवल की गवर्नमेंट जो है वही recruitment इसमें करवा रही है। तो सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। मैंने आपको Syllabus बता दिया है और Salary बता दिया है, एज लिमिट बता दिया है, फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे वो बता दिया है और Fees भी मैंने इसमें बता दिया है। थोड़ा मैं आगे चलता हूँ, आप लोगों को दिखा दूँ। देखिए ये आपका Apply करने का लिंक है, आप लोग यहाँ देखोगे, यहाँ पे लिखा है click here to register new user, इस पर आप लोग क्लिक करोगे और जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है तो आप देखोगे नई स्क्रीन अभी खुल रही है। इसमें आप लोगों को अपना नाम, gender, father name, mother name और एड्रेस, ये सारी चीज़ें डालनी होंगी। देखिए यहाँ पर लिखा है सारी चीज़ें सही से फॉलो करें, सब कुछ सही से दें, कुछ गलत देंगे तो इसके लिए आप जिम्मेदार रहेंगे, वो इन्होंने यहाँ पे कह दिया है। थोड़ा हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ आपको आपको नम, अपना नाम देना है, आपके मिडल नेम में क्या आता है, लास्ट नेम में क्या आता है, आपके फादर का नाम क्या है, मदर का नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ कि किस ईयर के किस महीने की किस डेट पे आपका बर्थ हुआ वो आपको यहाँ देना होगा। मोबाइल नंबर बताना है, मोबाइल नंबर कंफर्म करो, मेल आईडी डालो उसको भी कंफर्म कर दो। ये जो कैप्चा लिखा है इसको डालकर रीवेरीफाई करो, इस तरीके से आगे बढ़ जाओ। तो इस तरीके से प्रोसेस करना है। फोटो अपलोड करेंगे, डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। अगर आप यूपी स्टेट के रिजर्वेशन में आ रहे हो तो कास्ट सर्टिफिकेट जरूर लगाना, नहीं तो आप लोगों को रिजर्वेशन का फ़ायदा यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से फॉर्म भर लेना। अगर कोई आपको डाउट लगे तो कमेंट सेक्शन में बता देना, तो मैं इसके लिए फॉर्म भरने के ऊपर एक वीडियो आपको वहाँ से दे दूंगा। तो आप लोगों को समझ आ गया होगा, पूरे इंडिया के सभी लोगों को समझ आ गया होगा इस Vacancy पे कैसे Apply होगा। टोटल वैकेंसियों की संख्या है 535, यानी 535 लोगों को ये जॉब मिलेगी। और ये जॉब डायरेक्ट मिलेगी यूपी स्टेट के यूनिवर्सिटी ऑफ medical साइंसेज है, और ये यूनिवर्सिटी यूपी स्टेट के इटावा के सैफई जगह पर जो है ये recruitment होगा। और इसका फॉर्म 14 मार्च को क्लोज हो जाएगा, सबको Online Apply करना होगा। यही सब था इस वीडियो में। आप लोग इस वीडियो को पूरे world में, पूरे दुनिया में, खासकर इंडिया के लोगों तक पहुंचाएं। मैं आपसे मिलूंगा जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।